नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ओनली pcs पे। आज हम बात करेंगे UPPCS mains 2021 को लेके, जिसका कि 28 जनवरी से कार्यक्रम आयोग ने जारी कर दिया है और 28 से 31 तक ये परीक्षा लगातार होनी है। चार दिन, चार दिन में ये संपूर्ण परीक्षा को ये निपटा रहे हैं। इस बार एक भी दिन का गैप इन्होंने नहीं दिया है, ये आपको पता ही होगा। और ये वीडियो केवल UPPCS mains देने वालों के लिए है जो कि अभी तैयारी कर रहे हैं, तो उन्हीं से संबंधित वीडियो है। तो सवाल ये है कि देखिए, इतना कोविड बढ़ रहा है, इतने लेवल पे जा रहा है, डेली का जो आंकड़ा है तो एक लाख से ऊपर निकल गया है और आने वाले दिनों में और भी जो कि बढ़ने बढ़ रहा है ये। और आप देख रहे हैं कि और भी संस्थान बंद हो रहे हैं, आपकी इलाहाबाद हाई कोर्ट बंदी हो चुका है और जितनी भी समस्याएँ हैं आपके होटल वगैरह से लेके जो पेपर देने जाएंगे उनके एक्सपेंसेस बढ़ेंगे। तो सवाल ये है कि अब ये बताइए, ये परीक्षा टलनी चाहिए या नहीं टलनी चाहिए जब तक कि ये कोरोना थोड़ा शांत ना हो, उसके बाद परीक्षा हो या अभी? तो आपसे सिर्फ ये राय लेनी है कि आप चाहते हैं ये परीक्षा टले या ना टले। तो इसको आप कमेंट बॉक्स में या लाइक, वीडियो को लाइक करके या अनलाइक करके दे सकते हैं, जो जिससे कि पता लगे कि कितने लोग चाहते हैं कि परीक्षा आगे बढ़े। और तो उसके बाद कोई स्टेप इसमें लिया जाएगा कि आपको क्या करना है, वो नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा कि किस माध्यम से आपको एप्लीकेशन भेजनी है या फिर कोई ग्रुप बनाया जाए जिससे कि सारे लोग एक साथ जब आयोग को कोई एप्लीकेशन दें या कोई अन्य स्टेप उठाएं तो जिसमें आपका सहयोग मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये वीडियो सिर्फ आपकी राय जानने के लिए है। अगले वीडियो में अगर लोग चाहेंगे तो आगे के लिए जैसी भी स्टेप होगा वो लिया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही है। Thank you, thank you so much.